सभी स्टूडेंट्स को मेरा नमस्कार। मैं उम्मीद करता हूँ कि महाविद्यालय के इस चैनल पर आपके लिए जो वीडियोस टाइम टू टाइम हम सुविधा अनुसार डाल रहे हैं, उनका आप पूरा फ़ायदा उठा रहे होंगे। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि पिछले कुछ वीडियोज़ के माध्यम से अपन विधि द्वितीय वर्ष के लिए एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ का अध्ययन कर रहे हैं और एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ के अध्ययन की कड़ी में अपन जिस टॉपिक को लंबे टाइम से अध्ययन कर रहे हैं वो है deligated legislation, प्रत्यायोजित विधायन। पिछले वीडियो में अपन ने प्रत्यायोजित विधायन के लिए जिस बात की चर्चा की थी वो ये थी कि परिनिरीक्षा कमेटी या स्क्रूटनी कमेटी जो है वो प्रत्यायोजित विधान पर कौन से मुद्दों पर मंथन करती है। आज हम इस वीडियो में जो चर्चा करेंगे वो है प्रत्यायोजित विधान का न्यायिक पुनरावलोकन, judicial review की बात करेंगे। प्रत्यायोजित विधान के संबंध में अपन judicial review की बात करेंगे। तो यहाँ देखो, judicial review का आधार जो है वो इस चैप्टर में हमें मुख्यतः जो देखने को मिलेगा वो इन दो शीर्षकों में आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। इसका फाउंडेशन जो है, पहला देखिए आप इसमें, प्रकाशन गोपनीयता के विरुद्ध सुरक्षा बीमा है। देखिए पिछले से पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था कि deligated legislation के निर्माण या उसके सृजन के बाद उसका पब्लिकेशन या नोटिफिकेशन बहुत ज़रूरी है। लोगों के प्रकाश में या जानकारी में आना उसका बहुत ज़रूरी है। और जैसे ही किसी कानून को या किसी विधान को लोगों तक प्रकाशित कर दिया जाता है, इसका मतलब ये है कि उससे संबंधित जो राज्य की या सरकार की गोपनीयता जो है वो कॉन्फिडेंशियलनेस जो है वो भंग हो जाती है। और ये उसकी गोपनीयता के विरुद्ध सिक्योरिटी है और उसकी गोपनीयता के विरुद्ध इंश्योरेंस है। ठीक है, तो पहली बात तो ये है कि प्रकाशन की गोपनीयता के विरुद्ध सुरक्षा बीमा है। और दूसरी बात यह है कि प्रत्यायोजित विधान पर पुनरावलोकन प्रजातंत्र को मजबूत करता है। तो आज की डेट में लोकतांत्रिक राष्ट्रों में लोक प्रशासन की कड़ी में <clears throat> जिस प्रत्यायोजित विधान को अनुमति दी जा रही है वो प्रत्यायोजित विधान जब तक पुनरावलोकन के दायरे में नहीं आएगा तब तक deligated legislation से हम जो फायदे उठाना चाहते हैं या जिन फायदों के दम पर हम डेमोक्रेसी को सॉलिड करना चाहते हैं वो फायदे हमें मिलना अपेक्षित या संभावित नहीं है। इसलिए पहली बात तो ये कि क्या प्रत्यायोजित विधान का न्यायिक पुनरावलोकन किया जा सकता है, तो इसका जवाब ये है कि डेफिनेट किया जा सकता है। और यदि ऐसा नहीं किया जाएगा तो न तो deligated legislation की गोपनीयता के पर्दे को अपन भंग कर पाएंगे और ना ही हम deligated legislation के सहयोग से प्रजातंत्र को मजबूत कर पाएंगे, क्योंकि deligated legislation जो है वो प्रजातंत्र को मजबूत करने के एक पिलर या स्तंभ के रूप में काम कर रहा है। पहली बात ये। दूसरा देखिए, अब सवाल ये है कि यदि हम न्यायिक पुनरावलोकन के दायरे में इसको मानते हैं या यूं कहें कि deligated legislation का न्यायिक पुनरावलोकन किया जा सकता है, तो हर चीज़ का अपना एक फाउंडेशन, उसका अपना एक बैकग्राउंड होता है। और विशेष तौर से जहां कहीं भी अपन लॉ में judicial review की बात करते हैं तो हर टॉपिक में judicial review के अपने कुछ ग्राउंड्स होते हैं। तो यहाँ सबसे पहले हमें ये जानना जरूरी है कि deligated legislation का judicial review किन आधारों पर किया जा सकता है। तो देखिए स्क्रीन के ऊपर अगली जो बात अपन ने नोट की है वो ये है कि प्रत्यायोजित विधायन को चुनौती के आधार क्या हैं, या यूं कह सकते हैं प्रत्यायोजित विधायन के न्यायिक पुनरावलोकन के आधार क्या है, न्यायिक पुनरावलोकन के आधार क्या है, कौन सी बातें हैं जिनके दम पर हम प्रत्यायोजित विधान को judicial review के लिए प्रपोज कर सकते हैं। तो यहाँ इसमें देखिए दो बातें मोटे तौर पर हमें डिस्कस करनी है। पहली बात देखिए, ये समर्थकारी अधिनियम का शक्ति प्रस्तात, शक्ति प्रस्तात का मतलब होता है अधिकारातीत या अल्ट्रा वायरस। दूसरा शब्द जो है वो है अधिकारातीत या कोष्टक में लिखा हुआ है अल्ट्रा वायरस। देखिए ये समर्थकारी अधिनियम का, समर्थकारी अधिनियम कौन सा है? समर्थकारी अधिनियम उसको कहा जाता है जिसके सामान्य उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए या उन जिसके सामान्य उद्देश्यों की दिशा में deligated legislation का निर्माण किया जाता है। मैंने इससे पहले आपको बताया है कि deligated legislation का निर्माण किसी न किसी अधिनियम के उद्देश्यों को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से संभव बनाने के लिए या हासिल करने के लिए किया जाता है। तो जिस अधिनियम के उद्देश्यों को पारित पूरा करने के लिए deligated legislation का निर्माण होता है उसको अपन समर्थकारी अधिनियम कहते हैं। तो पहली बात यह है कि judicial review में एक सवाल तो ये उठाया जा सकता है कि कहीं deligated legislation जो है वो अपने उस मूल या समर्थकारी अधिनियम के लिए अल्ट्रा वायरस या अधिकारातीत तो नहीं है, या यूं कहें कि उस समर्थकारी या मूल अधिनियम के प्रावधानों को कहीं ओवर रूल या ओवर राइड या उनका उल्लंघन तो नहीं कर रहा है या अतिक्रमण तो नहीं कर रहा है। तो पहला आधार यह है कि judicial review में यह देखा जाता है कि कहीं उस समर्थकारी या मूल अधिनियम को इग्नोर करते हुए तो प्रत्यायोजित विधान का निर्माण नहीं किया गया है। दूसरी बात ये देखो, उस समर्थकारी अधिनियम या उस मूल अधिनियम जिसके उद्देश्यों की पूर्ति की बात अपन deligated legislation के माध्यम से करना चाहते हैं, उससे भी ऊपर या सुप्रीम जो लॉ है वो है अपना संविधान। तो दूसरा आधार है, ये संविधान के लिए शक्ति प्रस्तात या अधिकारातीत तो नहीं है या अल्ट्रा वायरस तो नहीं है। कहने का मतलब है कि ये कहीं संविधान के प्रावधानों का उल्लंघन करने वाली बात तो नहीं है। तो देखो, पहली बात मोटे तौर पर मैंने आपको यहाँ जो समझाई है वो ये है कि deligated legislation का judicial review हो सकता है, लेकिन judicial review में न्यायालय जिन दो बातों का परीक्षण कर सकता है या जिन दो कसौटियों के आधार पर judicial review किया जा सकता है, उसमें पहला है कि समर्थकारी या मूल अधिनियम की अल्ट्रावायरसनेस या उसकी अधिकारातीतता का परीक्षण कर सकते हैं, और दूसरा संविधान के लिए अल्ट्रावायरसनेस का परीक्षण न्यायालय कर सकते हैं। इन दो आधारों के ऊपर deligated legislation का judicial review हो सकता है। ठीक है, नेक्स्ट जो बात है, जहां अपन इसके कुछ केस लॉज की बात करें तो देखो तीन पॉपुलर केस लॉज मैंने आपके सामने यहां रखे हैं। ये तीन केस लॉज में पहला देखिए Maharashtra state, Maharashtra state board of secondary education versus Paritosh. इसमें ये कहा गया है कि deligated legislation को अनुमति वहीं तक दी जा सकती है जहां तक वह अपने मूल या समर्थकारी अधिनियम के उद्देश्यों की पूर्ति तक है। यदि प्रत्यायोजित विधान समर्थकारी अधिनियम के उद्देश्यों के लिए अधिकारातीत या अल्ट्रावायरस भूमिका निभाने की हैसियत रखता है तो ऐसी सिचुएशन में deligated legislation को नल एंड अवॉइड किया जाना चाहिए। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है कि उस अधिनियम के सामान्य उद्देश्यों को अग्रसर करने की दिशा में और उस अधिनियम और अधिनियम के साथ उस संविधान के प्रावधानों की संगतता को बरकरार रखता है, उसी सीमा तक हम उस deligated legislation को परमिशन दे सकते हैं। और यदि इस बात का कहीं उल्लंघन हुआ है तो उस सिचुएशन में हम उसे नल एंड अवॉइड घोषित करेंगे। कहने का मतलब न्यायालय उसे शून्य घोषित कर सकता है। दूसरा पॉपुलर केस जो इसमें आया है वो है Indian Express newspaper versus India. देखो ये बहुत बड़ी बात है, deligated legislation और उसके समर्थकारी अधिनियम दोनों को एक साथ देखना judicial review के लिए।
इस जजमेंट में सुप्रीम कोर्ट ने यह बताया कि यदि किसी आधार पर समर्थकारी अधिनियम या मूल अधिनियम को चुनौती दी जा सकती है या किसी विधानमंडल के कृत्य को चुनौती दी जा सकती है तो उस अधिनियम या समर्थकारी कानून के अधीन जारी किए गए प्रत्यायोजित विधानों को भी चुनौती दी जा सकती है। कहने का मतलब यह है कि प्रत्यायोजित विधान का अस्तित्व तब तक बना रहेगा जब तक उसका सपोर्ट करने वाला या उसका समर्थन करने वाला अधिनियम या कानून जो है वो जीवित है। यदि मूल समर्थकारी अधिनियम को judicial review के माध्यम से अवैध घोषित कर दिया जाता है तो उससे संबंधित प्रावधान के अधीन किसी प्रकार का deligated legislation सृजित हुआ है तो वो ऑटोमेटिक नल एंड वॉइड हो जाएगा। ये दूसरा महत्वपूर्ण केस जो है वो यहाँ आपको ध्यान में रखना है। फिर तीसरा पॉपुलर केस इंद्रमल जैन बनाम यूनियन ऑफ इंडिया, इसमें ये बताया गया है, देखो अभी मैंने आपको शुरू में बताया था कि प्रकाशन बहुत जरूरी है। deligated legislation का पब्लिकेशन <clears throat> या नोटिफिकेशन जब तक नहीं होगा तब तक उसे उचित नहीं माना जाएगा, फेयर नहीं माना जाएगा। यही बात Indermal Jain versus Union of India में डिस्कस की गई और उसमें यह कहा गया कि अगर deligated legislation जो है वो आर्टिकल उन्नीस वन जी, जिसमें कारोबार, व्यापार या व्यवसाय चुनने की स्वतंत्रता दी गई है, तो इसमें यह बताया गया कि अगर deligated legislation जो है वो किसी व्यक्ति के आर्टिकल उन्नीस वन जी के राइट या कारोबार या व्यवसाय को चुनने के लिए बाधित करता है या करने को बाधित करता है, तो ऐसी सिचुएशन में ऐसे deligated legislation को न्यायालय में न केवल judicial review के लिए रखा जा सकता है बल्कि न्यायालय उसे नल एंड वॉइड भी घोषित कर सकता है। इस प्रकार ये तीन केस लॉ जो हैं वो judicial review की स्थिति को एक्सप्लेन करते हैं। तो एक बार आप इसका आराम से स्क्रीनशॉट लीजिए और एक बार फिर समझिए कि देखो प्रत्यायोजित विधान को दो आधारों पर चुनौती दी जा सकती है। पहला यह कि वो कहीं उस समर्थकारी अधिनियम का अतिक्रमण तो नहीं कर रहा है, दूसरा यह कि वो कहीं संविधान के प्रावधानों का अतिक्रमण तो नहीं कर रहा है। और इन्हीं दो कसौटियों के आधार पर आपको बहुत लंबा चौड़ा केस लॉ जो है वो इस टॉपिक में देखने को मिलेगा। इस प्रकार आप पहला सवाल, क्या judicial review हो सकता है? हो सकता है। दूसरा सवाल, किन आधारों पर? तो दो प्रकार की अल्ट्रा वायरसनेस, पहला समर्थकारी कानून और दूसरा संविधान, उसके बाद में इसके केस लॉज। बिल्कुल समराइज रूप में जितना मैंने आपको बोला है, एक दो केस लॉज आप किताब को देख के और जोड़ लीजिए। बाकी जो चीज़ मैंने आपके सामने एक्सप्लेन की है ये इस क्वेश्चन के लिए सफिशिएंट है। Thank you so much.